Sirohi जिले के वासा गांव में प्राचीन सूर्य नारायण मंदिर में सोमवार को भव्य कलश व पोथी यात्रा के साथ श्रीमद् भागवत कथा का शुभारंभ किया गया। कलश व पोथी यात्रा सूर्य नारायण मंदिर परिसर से शुरू हुई और ब्रह्मपुरी मेन बाजार आखरिया वास से होते हुए वापस मंदिर परिसर में पहुंचकर संपन्न हुई। यात्रा में बड़ी संख्या में महिला श्रद्धालु पीत वस्त्र पहनकर व सिर पर कलश धारण कर शामिल हुई। कलश में रथ में पौथी एवं राधा कृष्ण के साथ यात्रा निकाली गई। आयोजक गायत्री महिला भजन मंडल वासा द्वारा भागवत सप्ताह का आयोजन किया गया, जिसमें कथा का शुभारंभ करते हुए कथावाचक अनिल कृष्ण शास्त्री महाराज ने कहा कि श्रीमद् भागवत कथा ऐसी कथा है जो जीवन के उद्देश्य एवं दिशा को दर्शाती है। इसलिए जहां भी भागवत कथा होती है, इसे सुनने मात्र से वहां का संपूर्ण क्षेत्र दुष्ट प्रवृत्तियों से खत्म होकर सकारात्मक ऊर्जा से सशक्त हो जाता है। उन्होंने कहा कि कथा की सार्थकता तभी सिद्ध होती है जब इसे हम अपने जीवन और व्यवहार में धारण करें। श्रीमद् भागवत कथा के श्रवण से जन्म जन्मांतर के विकार नष्ट होकर प्राणी मात्र का लौकिक व आध्यात्मिक विकास होता है। महाआरती के बाद महाप्रसादी वितरण की गई। इस अवसर पर आयोजक समिति की महिला सदस्यों सहित गोरवाल ब्राह्मण समाज के लोग मौजूद रहे। वहीं सूर्य नारायण मंदिर प्रांगण में गोरवाल ब्राह्मण समाज द्वारा भव्य छप्पन भोग महाप्रसादी का भोग लगाकर महाआरती के बाद श्रद्धालुओं में वितरण किया गया। महिलाओं ने मंगल गीत गाए।
Jagruk Times के लिए विनोद दवे की रिपोर्ट।